नमस्कार प्राइम डिबेट में आपका स्वागत है अम ग्लोबल पंजाब के नौर्थ अमेरिका और संगत टीवी के यूके और यॉर्प के दर्श को का भी स्वागत करते हैं भारत में पिछले 40 सालों से खाद्यान बाटने वाली यूजनाई चल रही है लेकिन भुकमरी और कुपोशर नहीं मिटे एक रिपोर्ट के मताबिक दुनिया में भूख से पीडित एक चौथाई के करीब लोग हमारे देश में हैं यानि हालात खराब है तो क्या राश्टी ए खाद्य सुरक्षा कानून एक परिवार को 25 किलो गीहूं चावल और मोटा अनाज दे कर देश में खाद्य सुरक्षा के हालत बहतर कर पाएगा खुद को भरती हुए आर्थिक शक्ती मान कर गर्व करने वाले हमारे देश के लिए खबर शर्मनाख है दुनिया में भुकमरी के शिकार जितने लोग हैं उनमें से एक चौथाई लोग हमारे देश में रहते हैं भुकमरी मापने वाले सुचकांग ग्लोबल हंगर इंडेक्स ने अपने रिपोर्ट में भारत को इस मामले में 63 स्थान पर रखा है ग्लोबल हंगर इंडेक्स के रिपोर्ट के मताबिक दुनिया में भूग से पीडित लोगों की कुल संख्या 84 करोड 20 लाग है और इनमें से 21 करोड लोग यानी एक चौथाई के लगभग लोग अकेले भारत में हैं भारत को इंडेक्स ने अलार्मिंग कैटिगरी में रखा है और बताया है कि देश में 5 साल से कम उम्र के 40 फीज़ी बच्चे अब भी कुपोशित हैं रिपोर्ट के मताबिक भारत की हालत पहले से भले ही बहतर हुई है लेकिन कई पडोसी मुलकों से बत्तर है विक्सित देशों की बाद जाने भी दे तो पाकिस्तान और बांगला देश से भी ज्यादा भुक्मरी हमारे देश में हैं इस रिपोर्ट के मताबिक दक्षन एशियाई शेतर में बच्चों की कुपोशन का प्रमुक कारण सामाजिक असमानता और महिलाव में पोशन, शिक्षा और सामाजिक स्तर का निम्न होना है रिपोर्ट के लिए 120 विकास शील देशों पर स्टडी की गई थी इनमें जो अंग दिये गए वो कुपोशित दुगो का नुपाद, पांच साल से कम उम्र के बच्चों का सामान से कम वजन और बच्चों की मृत्युदर पर आधारित था रिपोर्ट में सुझाव दिया गया है कि खाद्यों और पोशन सुरक्षा के मामले में राश्टी नीती तैय करने की जरूरत है तभी समस्या से पार पाया जा सकता है इसी मुद्धे पर आध चर्चा करेंगे हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है अर्थ शास्री प्रोफेसर बियस खुमन जी प्रोफेसर रौन की राम जी भा हमारे साथ है पंजाब युनिवर्स्टी में राजनीती विग्यान पढ़ाते हैं साथ ही हमारे साथ आर्थिक मामलों के जानकार वरिश्ट पत्रकार विजयसी रॉई भी मौजूद है प्रोफेसर बियस खुमन जी पहला सवाल ही यही है कि हालात इतने खराब क्यों है अनकी देश में कमी नहीं है फिर क्यों हालात इतने बद्तर है उससे सबसे जो बड़ा उसका कारणा है जितना अनाज हम प्रडूस करते हैं और जितना हुमन बिंग्स तक जाता है उसमें 50% वेस्टेज हैं इफ फिपडूस हुआ हरी है जो के ऑस्ट्रेलिया की टोटल वीट के बरावर है जितना ऑस्टेलिया एक साल में वीट प्रूस करता है हमारे कंट्री में उतना वीट डिस्टिबूशन और प्रक्यूर्म फ्र्ट्रेश में खराब हो जाता है सबसे एक immediate कारण जो है, उसके बिना और long term कारण है, जो distribution of assets है, distribution of land है, जिसकी वज़ा से poverty exist करती है, employment के avenues, ग्रीव आदमी को उस space पे नहीं हो रहे हैं, जिस space पे population वड़ रही है, कारण बहुत सारे हैं, लेकर अगर immediate देखा जाए, जिस इतना हम produce करते हैं, उसमें इतने transmission losses हो जाते हैं, वो 50% तक चले जाते हैं, अगर हम उसको भी प्लग कर लें, तो भी हम बहुत हथ तक जो लोग भूकमरी का शिकार हैं, उसको उनको हम food महिया कर सकते हैं, प्रफिसर रॉन किरम ये भी सवाल है, क्या जो भूकमरी के शिकार लोग है, उन तक पहुंचा नहीं जा पा रहा है, एक तो पहले तो अनाजी खराब हो रहा है, पचास फीजी जिस तरह से प्रफिसर गुंबन कह रहे हैं, अगर हम उसको बचा लेते हैं, तो क्या उन तक ये पहुंच पाएगा, ये भी सवाल है, देखिए जो भूक की समस्या है, वो समस्या हमारी अनाज पैदा मुझे मान के चलें, क्या अनाज की कमी है, अगर अनाज की कमी है, तो उस एंगल से, उस नुक्ता नगा से, हम मुझे मान रहे हैं कि भूक मरी है, पर हमें शुरू से आज की बात नहीं है, अंग्रेज के राज के समय के दुरां, जहां जहां भी भूक मरी हुई है, जहां ज तो सरनकुन उनोब्ल फ्राज्जिम मिला है वह है Man-Made हमारी गलतियों से हुई उस में много की कमी नहीं थी उसमें management की कमी थी present के साथ पॉल जो इस हूँ यह जो management food की है इक तो वह también एक बात और बोलों what वो जे है कि जो हमारी बॉर्यक्रेसी है, जो हमारा गुवर्नमेंट का, you know, मैनेंजिंग करनवाले ने, हम उनको कितने सेंसिटाइस किये होई हैं, यह कि एक लाइसेंस देना, एक अजैंसी देना और एक फूट को एंडल करना, दो अलग-ळग चीजि जो फूट को हैंडल करने हम उसमें एक शूमन ओप्रेक्टर है वैसे तो लाइसे देना जैना जैना में भी हूमन फैक्टर है हम जहें मानकर चलते हैं कि अगर किसी को डिवी कार्टी आती है किसी को विद्वा को ना को फ्रीटम फाइटर है हम उसको इ जब तक हम अपनी भूख को हम अपनी मेनेजमेंट को हम अपनी पॉर्शी को साथ में मिलाकर नहीं देखते हम हंगर का नतीजा नहीं पहुंचे यानि बहुत सारी चीजे आपने निकाले एक तो प्रबंधन विजय इसे पर सवाल है कि प्रबंधन की कमी अनाज की कमी नहीं है प्रबंधन की कमी प्रफेसर रॉंकि राम कहरें और यह भी की सिफ क्या ये पेट भरने की समस्या बोक माई जिस छ है कि सवने बताया की सिफट्र ब्रभंधन की समस्या है तो सभी को पता फिर आपका पुब्लिक डिस्टूशिन सिस्टम है उसमें फॉल्टी है भी भी बहुत जादा है और उसे के तुरू जो है ये खादी सुरक्षा बिल भी जाना है उसके तुरू जाना है तो उसमें अभी है कि जो लिकेजिस है पहले तो लूपोल्स जितने भी है प्लग करना परेगा तो कहरें कि अधारकार से कुछ हद तक सॉल्व होने की समझावना है बट अभी भी बहुत टाइम लगेगा उसे करने में और फूट सेकुरेटी बिल भी है इस साल से तो होना नहीं है कुछ पार्ट में हो जाएगा बट उसको फुली इंप्लेमेंट करना है लेटर की दरों पर खाद्यान इससे क्या भुक्मरी दूर हो पाईगी ऐसे है विसमें अगर हम रूर्ल और अर्बन ब्रेक अप भी देख लें तो सेविटी पर सेविटी फाइफ परसेंट अर्वन पापुलेशन को कबर करेगा इसके लिए जो रसोर्स चाहिए हमां ओर सोर्स हैं 25,000 क्रोड की धनराशी की जरूरत है जैसे हमारी गवर्मेंट सभी की फिस्कल हेल्थ अच्छी नहीं है सबसे बड़ा सवाल तो यह मलके उठता है भी क्या हम 25,000 क्रोड जो धनराशी है उसको पर सरकार तो यह क्या आश्वानवित करें कि हम यह कर लेंगे नहीं ठीक है कर हैंगे इतनी मलके इतनी हमें रिसोर्स को मॉबलाइज करना पड़ेगा अगर उसमें जैसे विजह जी कह रहे थे भी जो पबलिक डिस्टिपुशन सिस्टम है एक तो यह मादियम है दूसरा एक इंटेग्रेटर चाइड डवेल्मेंट स्कीम्स हैं जिसमें नूट्रिशनल प्रोगम चलते हैं नूट्रिशनल डाइट दी जाती है तीसरा मिड़े मील्स है जो भी उसी कंटेक्स में आ रहा है जिसके मादिम से फूड की फूड स्कीरिटी को इंशूर किया जा रहा है एक दो स्कीम्स और हैं जब हम सबी स्कीम्स को टोटैलिटी में देखते हैं जैस इसका जो गुवर्नेस लॉसस बहुत जाता है जितना अनाज वहां से चलता है उतना अनाज गरीब तक नहीं पहुंचता है टारगेट पापूलेशन तक नहीं पहुंचता है उसमें मार्केट कहीं पर एंटर कर जाता है मेरे पास एक लाइसंस है डिस्टिबूट फूड कर मतलब सार्जुनिक वितरन प्रणाली में जो खामिया जो विजय कह रहे थे अब वो बिलकुल एविडेंस है उसका दो तो फिर क्या हालत मतलब सुद्रेंगी भी नहीं जाए खादी सुरुक्षा बिल ले भी आया तो भी दो स्टेस पर उसमें खामिया एक तो हो जाता है एक तो वहीं से फांडेशन लेडाउन हो जाती है भी किसको इसमें इंक्लूड करें किसके एक्सलूड करें उसमें अबजेक्टिव जाडिस्टिक्स नहीं है जी उसमें सब्जेक्टिविटी इतनी आ जाती है भी कई दफार डिजर्विंग एक्सलूड हो जाता अगर उसको दुकानदर कह जाता है अभी इसमें फूड आना है जहां ग्रेना ही वह उसको तुरंत मान के बापस आ जाता है लेकिन अगर वह आर्टिकुलेशन अगर वह इसको फूड मिल सकता है इसका मतलब यह हैं इसको इन्टाइटलमेंट के लिए डिसेमिनेशन और जागरूथ होना पड़ेगा लेकिन यह भी बड़ी समस्या है क्योंकि ज्यादा तर लोग जो है वह गरीब तो हैं यह साथ ही अशिक्षित है उन्हें यहीं नहीं प इसको इन्टाइटलमेंट है उसको इन्टाइटलमेंट को अपरेशने के लिए अवेरनेस इंपावर्मेंट बड़ी जरूरी है जब आप जाओगे आपको जवाब नहीं दे सकता अगर जवाब देगा तो फूड सेक्यूर्टी एक्रेस में स्टेट फूड कमिशन बनेगा और डिस्टिक लेबल पर गृविंस रिड्रसल मेकनिसम बनेगा उसको उसके बारे पता नहीं है फूड स्टेट फूड कमिशन बनेगा उसको इतने भी इंटाइटलमेंट है उसको डिस्प्ले किया जाएगा वेब साइट पर हो आप इंटाइटल हो जाने हो अवरीधिं अ पर जितने भी अब तक हुए हैं उनमें सभी में खामिया रही है इतनी क्लेम करने के बाद यूद भी ट्रांसपरेंसी नहीं है चुनौती एक प्रफेसर रौन के नाम खामिया जो है बहुत बढ़ी चुनौती खाजी सुरेक्शा कानून आ चुका है लेकिन एक जो प्रफे हमें बहुत ही प्रेक्टिकल ही रियालिटी से जुड़कर इन सवालों को समझना होगा हम जे मानकर चालते हैं डेटा कहता है कि हम शरी लंका पाकिस्तान और बंगलादेश से भी पीछे हैं और हमें डेटा कह रहा कि हम हमारे 40 परसंट जो बच्चे हैं पांस साल की उमर से क वो शिकार हैं और जितने लोग बुखे हैं तो जे डेटा जो है जो रिपोर्ट बनी है वो बहुत ही संजीदगाड तरीके से कुछ लोगों की अपीनियों हो सकती है अब कैसे बुखमरी को कल्कुलेट करते हैं हो सकती है एक बात इसमें आती है कि सौथ एशिया में इस खि जादा भुखे लोग जहां पर भुखमरी से पीट लोग हैं अब इस सवाल को मानते हो गई जो आप फूट स्कॉट टी बिल की बात करते थे बहुत बड़ा एहम है पहली बात जी है कि हमारे पास जितनी भी मेनेजमेंट की लेवल पर जितनी भी स्टोरेज की लेवल पर ज जितनी भी फूट को समझने की लेवल पर कैसे पहुचाना है उस पे कैसे लोगों को चीतन करना है जैसे फुरसर गुमर्स जी ने बोला है इन सब को एक पसे छोड़ते हुए पहली बात है कि लोगों को इन लोगों को खान अनाज की जुरूरत है क्या मोटा अनाज जैसे आ सिर्फ अनाज से जो भुकमरी की समस्य है उसका समधान हो जाएगा अगर खादे सुरक्षा कानून सही तरीके से लागू हो जाता है तमाम खामियों को दूर करके सिर्फ एसी से नाज से नहीं हो पाएगा पूरा क्योंकि उसमें ना ये राइस है और चावल है बीट है दाल की कोई प्रोविजन नहीं है तो और हम देखे जाएं जो इंडिया का डेटा भी है तो 1961 में जो पर कैप्टा था 69 ग्राम्स पर डे होता था जो गिर के था 30-9 ग्राम्स तक आगै है 2011 में अलरेडी दाल की प्राइज भी बहुँ जादा तो कुछ एक्सेंट तक जो अगर फूट से कुरिटी बिल हम करेंगे इंपलिमेंट तो थोड़ा सा लूप वयए प्लग करने में वे करेंगा जो प्रोपर निट्रिशन के लिए वह प्रॉपर नहीं है अगर प्रॉपर निट्रेशन हम कैलरी की बात करें तो फूर से कुर्ट बिल उसको नहीं कर सकता है कुपोशन की जो समस्य है वह दूर नहीं हो सकती क्योंकि जिस तरह से कह रहे हैं कि 40 पीज़ी 5 साल से कम उम्र के बच्चे कुपोशन का शिकार है हलांकि उसमें जो कारण भी बताएगे हैं कि सामाजी का समानता है महिलाव में पोशन शिक्षा और सामाजिक इस तर का निम्न होना है अब यह कैसे सुधरेगा आपने चलिए खाद्यान तो अन्याज उपलब्द करा दिया लेकिन आब सामाजिक इस तर सुधारना शिक्षा जो इतनी बड़ी तादाद में लोग अशिक्षित हैं यह सब कैसे सुधरेगा तब ही तो उसके बाद ही तो यह जो भुखमरी की समस्या वो दूर हो सकती है सब्सक्राइब करते हैं कि क्या हम अपने संमाज में जैसे का तैसे समाज आया उसमें चेंज ना लाकर employment कर सकते हैं हम चाहते हैं बूख परी खत्म हो हम चाहते हैं new employment policies हो लेकर हम साथ में यह भी चाहते हैं कि हमारे जो समाज की जो social सतर है उसमें कोई change ना आए तो जो दोनों हपस में growth बास है अब अगर हम social exclusion को खत्म नहीं करें तो हम उनको कैसे include करेंगे employment opportunities है employment opportunities जो हम ला रहे है new economic reform से उसमें लग रहा है कि जिसके पास साधन है जिसके पास capital है जिसके पास दन है वो मंडी में आ सकता है लेकिन जो गरीब तबका है वो क्या करेंगा उसके पास रोजगार के साधन कैसे पहुंचेंगे प्रफिसर घु हो सकते हैं मैं दो बातें कहुंगा इस पे तो पहले पहले इस पे आने से पहले मैं एक कैलरी इंटेक का विजे जी ने रेफरेंस दिया था जी एस पर स्टेंडर्स 2400 और 200 कैलरी की जरूरत है रूरर अर्बन एरियास में अगर हम नससो का डेटा देखते हैं आफ्टर इरियास में तब कैलरी इंटेक 2153 था अब कम होके 2020 रह गया और अर्बन एरियास में 2071 था अब कम होके सब्सक्राइब के साथ लिंग करना चाहिए सिर्फ अविलेबिल्टी फूट से बात नहीं बनेगी एक मिनिममम नूट्रिशनल जो रुक्वार्मेंट है ही मुद्वीं की वह पूरी करनी चाहिए जो के प्रेनिक मिश्च राज दे भी रहे हैं हर्याड़ा और हिमाचल में साथ में तेल और चीनी की भी बात हो रही है सस्ती दरों पर अगर हम इसका समाधान की बात करते हैं तो मैं दो तरह के इसके जो स्लूशन की बात करूं एक शौर्ट टम है इमिडेट इमिडेट तो वह था जैसे भी जितना फूट ग्रेन हम प्रडूस करते हैं मिनिमम लॉस सब्सक्राइब कर क्या रही है और अगर हम एप सी आई को देखें सिर्फ एप सी आई में दस लाख टन फूड ग्रेन है वह पिछले दस साल में वेस्ट इस गी है एंड वह एक क्रोड हंगरी आमन जो भूख मरी के शिकार है उनको फूड दे सकता है इसलिए सब्सक्राइब सब्सक्राइब को दे दुए इसलिए मैं दोत रहके आपको समाधान पता रहे शॉर्ट रन में तो वह जो ट्रांस्मिशन लॉससे को कम से कम किया जाए इसमें जितने भी स्कीम से गवर्मेंट की इनमें ओबरलाइब बहुत जादा है इनमें कोडिनेशन नहीं है इस एक त कि आपके जिसको फूर पूर चाही है उसके दक फूर मिले जिसको नुट्रिशन चाही है उसका फूर नुट्रिशन जाए यह तो शॉर्ट रन में लॉंगरं में दो तीन चीज़ों की जरूरत है एक तो जो ग्रीन रेवलीशन जिन स्टेटम शीट में था जैसे पंजाम मे in इन में इन में सेक्टंड ग्रेडराशन की ज्रूरोड है। डूसरा जहां पर ग्री viral एक दफा भी ऑट करता हो ऑन्स्ते डंस स्टेट में धीकिडार्य यह इससे फूड ग्रेंड आपका बढ़ है। दूसरा जो long term है वो institutional reforms है वो जो productive assets है जैसे land है इसमें इसकी जो distribution है बड़ी आनीवन है जो पूरा उसकी अक्सेस से नहीं है जो पूरा उसकी productive assets पर अक्सेस नहीं है उसकी access भरने की जुरूरत है ताकि उसको sustained basis पे income का कोई जरिया कोई source महिया हो जाएगा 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 जाए एमजी नरेगा है यह short term तो चल सकता है long term में हम self employment generation poor को empower करना पड़ेगा जाता उसकी skill improve करें उसका education का level improve करें उसकी health का level improve करें so that उसको जो productive employment है उसकी access बढ़ाएं अगर वो access बढ़ जाती है इन सब पर भी सरकार को ध्यान देने की जरूते प्रफेसर रॉनकिरम जो हमें अभी जिसके बारे में अब चर्चा हो रही है वो चर्चा यह हो रही है कि जो समाज की जितनी भी समस्याई है including food समस्या क्या समस्या का समाधान सरकारों पास है क्या इन समस्या का समाधान सरकारों ही ने करना है क्या government जो है government जो है वो govern करनी है जो government है उसने governance करनी है अगर बो प्रॉपरली गुवर्नस दे रही है तक क्या जे समस्या अपने अप हल हो जाएगी अब राज जो है राज का काम है कि लोगों को सुरुक्षत करना अंदरूनी और बाहरी हमलों से लोगों को बेर मिनिमम सुरुक्षत देना तांकि वो अपने घरों में अपने शहरो आक जिए दूसरे जगा तक पहुंचते हुगे अराम से बिना किसी दिक्क्त से वह पहुंस के उनको बहाँ पर जहां लगता है। यह जो भुक्मरी है, वो जो है जो अपनी पोटेंशिल है सीख्शा के लिए उनको सादर मिल रही है उनको एक जग जगा से दूसरे जगह प फूड जिनरेरेट करने की फूड प्रसेस करने की फूड को एक जगह से दूसरे जगह पहचाने की शमता भी पढ़िए शमताओं का विकास पर ध्यान देना चाहिए चर्चा को खत्म करने का वक्त हो गया है विजह आखरी कोमेंट्स आपकी तरफ से किस तरह से भुकमरी कम हो इक से तुसमें रूर्ल जो यूद को है जैसा है की काम कर सकते हैं एक तो और बैंक्स भी कई जगह पर कर रहे हैं पंजाब में अर्यान में इसको बढ़ाने की जरूवत है जैसे चोटा ट्रक्टर चलाना सब कुछ है फिर अगर इसका है कि से आधर्या स्किल्स में की अगर यह सारे जो सुझाव दियेंगें इन पर अमल में लाने की सरकारी वागश करें। शुक्रिया आप सभी का सर्चा में शामिल होने के लिए देश के प्रधान मेंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग देश में कुपोशन की समस्या को राष्ट्री शर्म की बात कह चुके हैं अब खादिस रक्षा बिल के आने से हालात कितने सुधरते हैं ये देखने वाली बात होगी नमस्कार